शहर की नगर पालिका द्वारा संचालित नगर परिषद हाई स्कूल की पुरानी इमारत की दीवार 17 जुलाई को दिन भर हुई बारिश के चलते शाम करीब चार बजे के लगभग दौरान धाराशायी हो गई, जिससे दीवार से सटे तथा सावनेर तहसील इंडोर स्टेडियम की बिजली आपूर्ति करने वाली करीब छह बिजली के खंभे जमींदोस्त हो गए हैं। रविवार के चलते स्कूल बंद होने से व दिन भर चलती बारिश के कारण कोई भी छात्र या खिलाड़ी ग्राउंड पर नहीं होने से वहां बड़ा हादसा होने से टला है। बता दें कि नगर परिषद हाई स्कूल की स्थापना अठारह की है। तब सिर्फ एक सी आकार की करीब 8-10 कमरों की यह शाला छात्रों की बढ़ती संख्या के कारण विस्तार कर इस इमारत के पीछे करीब उनसठ से 60 साल पहले फिर 8 से 10 साल नए शालेय कमरों का निर्माण किया गया था। जीर्ण होती इमारत के चलते करीब 10 वर्ष पहले एक नई इमारत बनने से पूर्व की ये दोनों इमारतों को वापरना होने से अब खंडर में तब्दील हो गई है। यह जीर्ण इमारतें पिछले करीब 10 सालों से किसी बड़े हादसे को खुला निमंत्रण दे रही है। शहर की सबसे पुरानी स्कूल होने के कारण करीब 400 छात्र छात्राएं यहाँ शिक्षा ग्रहण करने रोजाना आते हैं। तो वही शाला से सटे मैदान पर इंडोर स्टेडियम, स्केटिंग टैंक तथा भव्य खुला पटांगन होने से क्रिकेट, ताइक्वांडो, स्केटिंग ऐसे अनेक खेल प्रेमी तथा सैकड़ों खिलाड़ियों की उपस्थिति रहती है। हादसे के दिन दिन भर भारी बारिश तथा रविवार होने से वहां किसी की आवाजाही नहीं थी, वरना हादसे में किसी के जान पर बनाती। हादसे के बाद से करीब दूसरे दिन भी दोपहर तक टूटे हुए बिजली के पोल उसी हालत में पड़े रहे, जिससे सोमवार को शाले छात्र छात्राएं तथा शिक्षक गणों को काफी तकलीफों का सामना करना पड़ा। खंडहर नुमा इमारतों को शीघ्र तोड़े। नगर परिषद सावनेर के अधीनस्थ इस नगर पालिका की खंडरनुमा जीर्ण दोनों इमारतें किसी बड़ी दुर्घटनाओं को आमंत्रण दे रही है, जिसके चलते कभी भी किसी बड़े हादसे को नकारा नहीं जा सकता। दोनों इमारतों में कटीले पेड़ पौधे होने से जहरीले सांप बिच्छुओं का डर हमेशा बना रहता है। साथ ही नए स्कूल के करीब ही दोनों इमारतें हैं, जहां हमेशा सैकड़ों छात्र छात्राएं खेलकूद में लगे रहते हैं। ऐसे में कभी भी इमारत गिरने या सांप बिच्छू के काटने से होने वाले हादसों को नकारा नहीं जा सकता। इसलिए नगर पालिका सावनेर के प्रशासक तथा उप विभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे तथा मुख्याधिकारी हर्षला राणे से मांग की जाती है कि शीघ्र ठोस उपाय योजना कर जानलेवा बनती इन खंडरनुमा इमारतों को शीघ्र गिराने की प्रक्रिया करे, ताकि भविष्य में कोई अनहोनी न हो। इस विषय पर सावनेर नगर पालिका के मुख्याधिकारी हर्षला राणे से बात करने पर उन्होंने हमारे स्थानिक संवाददाता को बताया कि उक्त दोनों जीर्ण इमारतों का मूल्यांकन सार्वजनिक बांधकाम विभाग इससे पूर्व किया है।
जिसकी कीमत अधिक होने से कोई भी उस कीमत पर उक्त इमारत गिराने में तथा मलबा उठाने को तैयार नहीं है। इसलिए इमारत का फिर से पुनर्मूल्यांकन कर कम कीमत में कार्य कराकर शीघ्रता से इस कार्य को करने पर जारी है तथा शीघ्रता से इन दोनों क्षतिग्रस्त इमारत को गिराने का कार्य जल्दी ही किया जाएगा, ऐसा विश्वास जताया है। INBCN NEWS के लिए किशोर ढुंडेले, सावनेर।